बाहर के पॉल्यूशन से, हार्ड केमिकल से हमारी स्किन बहुत ड्राई हो गई है। स्किन का ग्लो ही खत्म हो गया है। जो नेचुरल चमक होती है ना, वो कहीं खो सी गई है।
स्किन के पोर्स बंद हो जाने की वजह से सारी प्रॉब्लम क्रिएट होती है, स्किन सांस ही नहीं ले पाती,
हम अपनी उम्र से बड़े लगने लगते हैं। ये तो किसी को भी नहीं चाहिए ना। हमें चाहिए स्किन चमकदार, नेचुरल चमक, सॉफ्ट।
आज आपको एक नेचुरल तरीके का Face Wash बनाना सिखाऊंगी और उसे मिनटों में बनाऊंगी। और जो इंग्रेडिएंट्स हैं वो हमारे घर के आसपास ही हैं, ज़रूरत है हमें उन्हें पहचानने की।
और बच्चे लोग कैसे हो? चलो चलते हैं कुछ नया सा करने।
चलिए वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको एक रिक्वेस्ट जरूर करूंगी कि जब भी आप इस चैनल पर नए आए हैं तो इसे सब्सक्राइब किए बिना बिल्कुल न जाएं। सबसे पहले एक खाली साफ बोल लीजिए, उसमें हम पहला इंग्रेडिएंट डालेंगे बेसन। आप जानते हो
पुराने ज़माने में हमारी नानी दादी जो होती थी साबुन के बारे में कुछ जानती ही नहीं थी। जो अगर स्किन को साफ करना है, फेस की सफाई करनी है, तो वो बस बेसन ही यूज़ करती, जिससे उनकी स्किन अभी भी बच्चों जैसी है। आपने कभी देखा है अपनी नानी दादी को, उनकी स्किन कितनी सॉफ्ट है।
तो बेसन मैंने ले लिया है 2 चम्मच भर के। अब मैं लेती हूँ दूसरा इंग्रेडिएंट, वो है ग्रीन टी। ग्रीन टी पुराने ज़माने में तो यूज़ नहीं होती थी, ना ही कोई जानता था, लेकिन ग्रीन टी के फ़ायदे आप सभी जान गए हो। ग्रीन टी हमें पीने से तो फ़ायदा होता ही है, लेकिन ये हमारी स्किन को भी बहुत ज़्यादा प्रोटेक्शन देती है आज जितना पॉल्यूशन है। उसके बाद मैं मिला रही हूँ चंदन का पाउडर। चंदन का पाउडर आपको आसानी से किसी भी ग्रॉसरी शॉप पे मिल जाएगा। 1 चम्मच भर के चंदन का पाउडर डालिए, ये कूलिंग का इफेक्ट देता है, खुशबू से भी मन प्रसन्न रहता है। यहाँ लिया है मैंने नीम पत्र का पाउडर। नीम पत्र का पाउडर अगर आपको आसपास नहीं मिले तो आसपास अगर पेड़ है नीम का, मीठा नीम नहीं जो सब्जी में डालते हैं वो नहीं, ये दवाइयों में जो यूज़ होता है वो नीम, उस नीम को आप लीजिए, उसके पत्ते को आप सुखा दीजिए, उसके बाद उसका चूरन बना लीजिए। 1 चम्मच मैंने ये भी डाला है, जिसकी वजह से जो भी अगर फंगल इन्फेक्शन, बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो हमारी स्किन पर, वो भी धीरे धीरे साफ होता चला जाएगा। अगर इस Face Wash को हमेशा आप दूध के साथ मिलाकर यूज़ करना चाहें तब ये मिल्क पाउडर ना डालें। पर दिक्कत क्या आती है, जब भी हम Face Wash करें तब हम ढूंढने जाएं पहले दूध को या दही को, इसलिए इसमें आप पहले से ही मिल्क प्रोडक्ट, क्योंकि हमारी स्किन के लिए बहुत बेस्ट होता है। पुराने ज़माने में दूध से लोग नहाते थे, Face Wash करते थे, तो यहाँ पर आप क्या कीजिए, इसमें 2 टेबलस्पून मिल्क पाउडर पहले से ही डाल दीजिए, जिससे ये टेंशन ही खत्म होगा। अब आप पानी से भी मिलाकर यूज़ कर सकते हो।
एक और जो इसमें इंग्रेडिएंट डालेंगे वो बहुत ही अमेजिंग है। हमें ये खुशबू तो देगा ही, हमारे चेहरे को ये नेचुरल कुदरती ग्लो पिंक कलर भी देगा। जब पूजा घर में
गुलाब के फूल हम भगवान जी को चढ़ाते हैं, उन्हीं गुलाब के फूलों को आप यूज़ कर सकते हो सुखा के। मैंने तो हिबिस्कस के फूल, जो गुड़हल के फूल होते हैं, जो हमारी स्किन के लिए बेहद ज़रूरी हैं, बहुत ही अच्छे हैं, शायद हमारी स्किन और बालों के लिए ये पौधा है, वो पौधे के फूल मैंने यहाँ पर सुखा के रखे हैं, जो मैंने लास्ट वीडियो में आपको बताए थे जब हमने शैम्पू और तेल बनाया था। तो ये फूल हम ले रहे हैं, आप गुलाब की पत्तियाँ ले सकते हो या ये वाले फूल ले सकते हो। इसके अंदर ज़रूर डालिए और ग्राइंड करते टाइम इसे पीस लीजिए।
अब उस पत्तियों को मैंने इस तरीके से बटर पेपर में सुखा के रखा है और मैं यहाँ पर इन पत्तियों का यूज़ कर रही हूँ। ये बालों के लिए भी बहुत ज़्यादा फ़ायदा देगी और हमारी स्किन के लिए भी बहुत ज़्यादा बढ़िया है। तो इन पत्तियों को मैंने 10-12 फूलों की पत्तियों को ले लेती हूँ, उसे भी मैं इसी के साथ मिला देती हूँ। अब सारे मिश्रण को हमें क्या करना होगा, हमें एक मिक्सी के जार में डालना होगा।
अब आप इतनी सारी मेहनत तो कर रहे हो, सारे पाउडर आपने कलेक्ट कर लिए, अब आपको खास बात ध्यान इस पे देना है कि जो मिक्सी में आप पीसने जा रहे हो ना, वो मिक्सी में पहले आपने कहीं मिर्ची विर्ची ना पीसी हो, कहीं लहसुन प्याज ना पीसा हो, इस बात का ध्यान जरूर रखिए।
जब आप इसे पीस लेंगे एक नया कलर का आपको Face Wash मिल जाएगा। बहुत ही अमेजिंग होगा, बहुत ही आपकी स्किन के लिए कारगर होगा। लीजिए, बहुत ही बढ़िया ये बनकर तैयार हुआ है। इतने बढ़िया इंग्रेडिएंट्स आपके सामने बन रहे हैं तो आपको एक ट्रस्ट भी बन जाता है कि हम इतने सारे इंग्रेडिएंट्स को एक ही साथ यूज़ कर रहे हैं। अब आपको कोई दूध मिलाने की ज़रूरत नहीं है, दही मिलाने की ज़रूरत नहीं है। इसे दो तरीके से आप लगा सकते हो। सबसे पहले तो इसे किसी साफ जार में रखिए। साफ जार में रखेंगे तो ये बहुत लंबा चलेगा।
आप इस पाउडर को किसी ऐसे जार में रखिए जिसमें गीला चम्मच ना जाए। गीला चम्मच यदि हम डालते हैं ना तो ये पाउडर ख़राब होगा। अगर आप यूं इस तरीके से निकालेंगे ना, जैसे हम कोई मसाला निकालते हैं, तो जिससे उसके अंदर पानी नहीं जाएगा, ये लंबा चलेगा। और हाँ, अब ये पाउडर तो बनकर तैयार हो गया है, अब बारी आती है लगाने की। आपको सबसे पहले तो नॉर्मल यूज़ करना है, जैसे थोड़ा सा उठाया, पानी लिया और Face Wash कर लिया, जैसे अक्सर हम साबुन लगाते हैं या Face Wash use करते हैं। एक और भी तरीका है, आपके पास सिर्फ 15 मिनट होने चाहिए, इसे लगा लीजिए और 15 मिनट के लिए कहीं थोड़ी देर लेट जाइए। ये फेस पैक की तरह काम करेगा। 15 मिनट बाद आप इसे रब करते हुए आप ठंडे पानी से पोंछ लीजिए, आपको बहुत अच्छा रिजल्ट मिलने वाला है। ट्राई तो कीजिए, बहुत मज़ा आ जाएगा। अगर आपको स्क्रब का भी मन है तो इसी के अंदर ही 1-2 चम्मच किसी दाल का पाउडर डाल दीजिए। ख़ास तौर से मसूर की जो दाल होती है लाल रंग की, ऑरेंज कलर की, उसे आप धो लीजिए, धो के सुखा लीजिए, उसके बाद इसका पाउडर बना लीजिए, 2 चम्मच उसमें भी डालिए तो ये स्क्रब का भी काम हो जाएगा। लेकिन अगर आपके फेस पर पिंपल्स हैं या कोई भी रैशेस हैं तो आप बिल्कुल भी इसे मत डालिए, सिर्फ ऐसे Face Wash की तरह यूज़ कीजिए। दाल का स्क्रब हम अगली बार बताएंगे आपको।
ये face wash use कीजिए और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए कैसा लगा आपको इसका रिज़ल्ट। वीडियो पसंद आए लाइक ज़रूर कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। अगर आप इस चैनल पर नए आए हैं सब्सक्राइब करने की कंजूसी बिल्कुल ना कीजिए।